नमस्का दोस्तों तो कैसे आप लोग अगर आपके मान में ऐसा क्यालता कि Helio G80 और Snapdragon 675 दोनों प्रफेसर में से कौन से सबसे बहतर है तो आप बिल्कुल सही जगे पड़ा है इस वीडियो में आज मैं आपको दिखाऊंगा MediaTek Helio G80 जो कि एक mid-range gaming CPU और Snapdragon 675 जो कि पिछले साल का एक बहुती बढ़िया Media and CPU दोनों में से कौन से सबसे बहतर है और क्यों सबसे बहतर है तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो बिना कोई वक्त कबाए और एक वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चनल पर नहीं तो चल के सबस्काइब कर देना अगर एक वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना अगर वीडियो ना पसंद आए तो वीडियो को डिजलाइक भी कर देना तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो HELIO G80 लांच हुआ है 2020 QUART 1 पे और SNAPJAK 675 लांच हुआ था 2018 QUART 4 पे मतलब लगबग देर साल पहले SNAPJAK 675 लांच हुआ था HELIO G80 और SNAPJAK 675 दोनो इन प्रोसेसर 64 बिट्स OCTACORE प्रोसेसर है HELIO G80 बना है 12 NM आर्खिटेक्चर पर और Snapdragon 675 बना है 11 nm आर्किटेक्चर पर ये nm नम्म जितना कम होता है वो प्रोसेसर बूतता है ज़्यादा पावर एफिशेंट होता है तो इसका उल्दा पावर एफिशेंट के मावले में Snapdragon 675 थोड़ा सा बेटार है और Snapdragon 675 में दो High Performance Cortex A76 Core जिसका स्पीड है 2.0 GHz और 6 Low Performance Cortex A55 Core जिसका स्पीड है 1.7 GHz तो Core Configuration के मामले में Snapdragon 675 बेटार है ये कि इस में जो High Performance Core बहुत हिलियो G80 से बेटर जिनेरेशन यूज किया गया है तो Core Configuration के मामले में Snapdragon 675 बेटार है अगर मैं दोनोर प्रसेसर के RAM सपोर्ट की बात करो तो Helio G80 और Snapdragon 675 दोनों में Dual Channel LPDDR4X RAM यूज किया गया है लेकिन Helio G80 में जो RAM का स्पीड है बो है 800 MHz लेकि Snapdragon 675 में जो RAM का स्पीड है बो है 1866 MHz तो इसका मंदलब RAM स्पीड के मामले में Snapdragon 675 थोड़ा सा बेटार है तो इसका मंदलब बेटा रस्टोरेस सपोर्ट के मामले में Snapdragon 675 बेटार है अगर मैं दोनोर प्रसेसर के camera support की बात करो तो Helio G80 में 48MP सिंगल कैमेरा और 16MP का डूल कैमेरा सपोर्ट है लेकि Snapdragon 675 में सिंगल कैमेरा में 192 MP लेकिन Dual Camera में 16MP 16MP का सपोर्ट है तो इसका मंदलब मै वीडियो 60fps पे capture कर सकता है तो वीडियो के मामले में Snapdragon 675 और अगर मैं दोनोर प्रसेसर के display सपोर्ट की बात करूँ तो दोनोर प्रसेसर बिल्कुल सेम Full HD Plus तक का display का सपोर्ट है और दोनों में जो maximum resolution है वो भी exactly सेम है अब हम देखते हैं दोनोर प्रसेसर का network support Helio G80 में Cat 7 download link है जिसका speed है 300 Mbps और Cat 13 upload link है जिसका speed है 150 Mbps Snapdragon 675 में Cat 12 download link है जिसका speed है 600 Mbps और Cat 13 upload link है जिसका speed है 150 Mbps Helio G80 में dual band Wi-Fi का support है तो Snapdragon 675 में tri band Wi-Fi का support है तो network connectivity के मामले में Snapdragon 675 obviously better है तो आप देखते हैं दोनोर प्रसेसर का सबसे main चीज़ जो के graphics card Helio G80 में Mali G52 MC2 graphics card का use हुआ है जिसका speed है 950 Mbps और Snapdragon 675 में Adreno 612 का use किया गया है जिसका speed है 845 Mbps अगर मैं दोनोर प्रसेसर के GPU processing power की बात करूं तो देख सकते हैं Helio G80 का GPU processing power वह 54.4 Gflops और Snapdragon 675 का GPU processing power वह 326.4 Gflops यह Gflops मतलब आप जब कोई game या फिर कोई mobile पर editing का काम करते है उसमें rendering कितना जल्दी होता है कितना जल्दी effect load होता है या फिर आप game खेलने के बाद कितना जल्दी हमने का picture clear होता है वह चीज़ इस Gflops के उपर depend करता है तो इसलिए graphics card के मामले में snapdragon 675 बेटा रहे और अगर मैं दोनो परसर के untruto GPU score की बात करता है तो अब देख सकते है कि इस score के मामले में दोने ही बिल्कुल से में लागबग 40,000 के आसपास और अगर मैं centurion mark score की बात करूँ ये भी इतरगा का GPU score होता है इसमें Helio G80 स्कोर करता है 81.6 और snapdragon 675 स्कोर करता है 82.1 तो इसका मदलां सारी GPU score के मामले में snapdragon 675 थोरसा बेटा रहे helio G80 से अगर मैं Antutu score की बात करूँ तो Helio G80 Antutu version 8 में score करता है 2,00,000 के आसपास और snapdragon 675 Antutu version 8 में score करता है 2,10,000 के आसपास Helio G80 से obviously बेटा रहे अगर मैं बास raw CPU power की बात करूँ और अगर मैं raw GPU power की बात करूँ तो दोनों मामले में snapdragon 675 Helio G80 से बेठा रहे तो इसलिए मैं obviously आपर क्या सकता हूँ आगर इस दोनों प्रोसेसर के बीच में exact comparison किया जाए तो snapdragon 675 Helio G80 को हरा देता है लेकिन इसका मंदों पैसा विल्कुली भी नहीं कि Helio G80 बहुती बुरा प्रोसेसर है अच्छा प्रोसेसर है लेकिन snapdragon 675 के टककर कर नहीं है तो आज का वीडियो ही तक उमीद एक conversion वीडियो आपका पसंद दाए होगा फीचर में आप और ऐसे कौन-कौन से प्रोसेसर के बीच में conversion देखना चाहते है मुझे नीचे comment शक्री में बताना मैं उसके ओपर वीडियो ज़रूर बनाऊंगा तो मिलते अग झाल सकती है